हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। तो दोस्तों बात करेंगे आज के nifty prediction की nifty में फ्यूचर में क्या हो सकता है। और आपको जैसे पता है एक हमारी सिंपल सी स्ट्रैटेजी है nifty में, जिस प्रकार से हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं मार्केट को, वो है 83 और 9। ठीक है दोस्तों, जो लोग नए हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को अंत तक देख के जाना। 83 और 9 का मतलब क्या है अभी आपको समझ आ जाएगा, तो डेफिनेटली वीडियो को अंत तक देख के जाना। और दोस्तों जैसे आपको पता है आज रात 8 बजे सीएम की मीटिंग है, मतलब हमारे जो महाराष्ट्र के सीएम है वो आज आने वाले हैं और डेफिनेटली उनके वाक्य या मुख से जो वर्ड निकलेंगे वो कल मार्केट को ऊपर या नीचे लेके जाएंगे। ठीक है, क्योंकि दोस्तों आपको पता है महाराष्ट्र में केसेस बढ़ रहे हैं कोरोना के, तो डेफिनेटली या तो वहाँ पर एक संपूर्ण lockdown देखने को हमें मिल सकता है शायद। ठीक है, वो मीटिंग कल होनी थी लेकिन वो कल नहीं हो पाई, जिसको पोस्टपोन करके आज रात 8 बजे उसके होने के आसार हैं। तो डेफिनेटली उस न्यूज़ में आप फोकस कर सकते हो, लेकिन दोस्तों न्यूज़ की हमें कोई आवश्यकता नहीं है। मेरा मानना है कि हमें संकेत चार्ट में देखने को मिल चुके हैं कि भैया मार्केट में कुछ बड़ा घटने वाला है। ठीक है, और मैं दोस्तों कभी भी एक तरफ नहीं सोचता हूँ, मैं हमेशा दोनों तरफ सोचता हूँ। ठीक है, जैसे ही हमारे लेवल्स टूटते हैं हम मार्केट को उस तरफ देखने को प्रयास करते हैं। ठीक है, तो मार्केट में जहाँ जिस तरफ के लेवल्स टूटेंगे हम मार्केट में उस तरफ के ट्रेड करेंगे। तो डेफिनेटली दोस्तों मार्केट में अभी आपको दिख रहा होगा कि मार्केट में एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला है इंटरडे में आज, जैसे मैंने आपको Telegram में अपडेट दिया था। ठीक है, 83 और 9 मूविंग एवरेज का क्रॉस ओवर इंटरडे में हो चुका है। तो क्या हमें अपना ये मार्केट जो है पूरी crash होने वाली है? दोस्तों जैसे आपको पता है मैंने बहुत क्लियर वर्डों में कहा है, जब भी 83 और 9 मूविंग एवरेज का क्रॉस ओवर होता है तो आपको वेट करना है कंफर्मेशन का। वो कंफर्मेशन हमें मिलेगा कल सुबह मॉर्निंग में। जो आज इंटरडे का लो बना है अगर वो कल मॉर्निंग में ब्रेक हो जाता है तो डेफिनेटली मार्केट बहुत बड़े लेवल्स दिखा सकती है आपको नीचे की तरफ। अगर वो crash नहीं होता है और मार्केट उसी के ऊपर घूमती रहती है तो समझ जाना मार्केट आपका जो हाई बनाया लास्ट हाई लास्ट स्विंग वो ब्रेक कर सकती है। तो मैं आपको पहले दिखाता हूँ कि मार्केट में कल क्या हो सकता है चार्ट के हिसाब से। और जैसे आपको पता है हम यूएस मार्केट को फोकस करते हैं मेनली। आपको पता है हमारी जो इंडियन मार्केट है वो लगातार अभी यूएस मार्केट को फॉलो नहीं कर रही है। 6 मंथ का चार्ट खोल रखा है, लगातार हमारी स्टॉक मार्केट लगातार नीचे गिरने में लगी है, लेकिन जो यूएस मार्केट है वो लगातार हाइज बना रही है। ठीक है, वहाँ पर अर्निंग्स अच्छी आ रही है, आ, उनके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आ रहे हैं और इंडिया में भी ये हो रहा है, लेकिन इंडिया में कोविड के जो रिजल्ट्स है आउट ऑफ कंट्रोल हो रहे हैं। इस वजह से हमारी मार्केट में आप बोल सकते हो थोड़ा सा नेगेटिव देखने को मिल रहा है, या आप बोल सकते हो कि भैया लोग यहाँ पर वेट एंड वॉच कर रहे हैं। ठीक है, वेट एंड वॉच मतलब एक रेंज में ट्रेड कर रही है मार्केट। अब वो जब भी जो रेंज मार्केट ब्रेक करेगी, हमें वहाँ के लेवल्स दिख जाएंगे। तो सीधा भी चार्ट की तरफ लेके चलता हूँ ताकि आपको थोड़ा आसान हो जाए मार्केट को डायरेक्शन को समझने में, क्योंकि ऐसे आपको शायद समझ में नहीं आएगा कि यह कहाँ मार्केट में अभी क्या चल रहा है। आप स्क्रीन में देख सकते हो मैंने एक मूविंग एवरेज अप्लाई किया, उसको बोलते हैं 83 का मूविंग एवरेज, और साथ में अप्लाई किया 9 मूविंग एवरेज। ये जो बड़ा मूविंग एवरेज इसको 83 बोला जाता है और छोटे को बोला जाता है 9। दोस्तों ध्यान रखना इस बात को, जो लोग नए आए और जो पुराने हैं, बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं दोस्तों, ये सोचते हैं कि हमें 83 मूविंग एवरेज हर स्टॉक में अप्लाई करना है। नहीं दोस्तों, ये 83 मूविंग एवरेज सिर्फ NIFTY के चार्ट में अप्लाई करना है और दूसरी चार्ट में अप्लाई नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। आपको ये जो मूविंग एवरेज सिर्फ NIFTY के चार्ट में अप्लाई करना है और दूसरे चार्ट में अप्लाई नहीं करना है। मैं आपको थोड़ा मार्केट के डायरेक्शन के बारे में समझा देता हूँ कि पास्ट में क्या हुआ था, फ्यूचर में क्या हो सकता है, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हो मैंने दोनों चीज़ें अप्लाई कर रखी है चार्ट में और आपको देखने को मिल सकता है यहाँ फर्स्ट टाइम हमारा एक बाय जनरेट हुआ था NIFTY में, जो अभी तक एक बाय सक्सेसफुली ट्रेड कर रहा है अभी तक। और इसको सेल कब हमारा एक्टिवेट होगा, जब ये नीचे की तरफ क्रॉसओवर करेगा। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर सपोर्ट लेके मार्केट दोबारा ऊपर चले गया। और दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर NIFTY ने आज क्रॉसओवर कर दिया है। मैं इसी क्रॉसओवर का लगातार वेट और इंतजार कर रहा था और आज NIFTY ने क्रॉसओवर कर दिया है, राइट। और मैं आपको छोटे टाइम फ्रेम में अब दिखाता हूँ स्टॉक में क्या चल रहा है। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने इसको थोड़ा जूम कर दिया आपके लिए। दोस्तों आप देख सकते हो 83 और 9 मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर हो चुका है। और जैसे मैंने आपको Telegram में अपडेट दिया था मॉर्निंग में ही कि आपको वेट करना है कंफर्मेशन का। जी हाँ दोस्तों, क्रॉसओवर तो हुआ है लेकिन हमें कंफर्मेशन का वेट करना है। वो कंफर्मेशन कब आएगा, जब जब जो आज का लो बना है ये ब्रेक हो जाएगा। मतलब कल मॉर्निंग का, कल का दिन NIFTY के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए। अगर कल NIFTY ये ले लो तोड़ देती है तो डेफिनेटली दोस्तों आपको काफ़ी नीचे के लेवल देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों ये चीज़ मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये चार्ट बोल रहा है, आपके सामने है। पास्ट में सेम यही कहानी हुई थी और मार्केट देख सकते हो दोस्तों कितने ऊपर तक गई थी। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ आप थोड़ा इंतजार कीजिए, कल मॉर्निंग में अगर कुछ बड़ा घटना घट सकती है मेरे हिसाब से। और मेरा मानना दोस्तों ये है, अगर ये इसको तोड़ देता है इस लेवल को तो डेफिनेटली NIFTY नीचे के लेवल्स आपको दिखा सकती है, काफ़ी नीचे के लेवल्स। अगर समहाउ NIFTY इसको नहीं तोड़ती है तो समझ जाना मार्केट यहाँ से यू टर्न लेके ऊपर की तरफ ट्रैवल करने लग जाएगी। अब क्वेश्चन आता है कि हम अपना अपना पूरा पोर्टफोलियो सेल कर दें। दोस्तों देखिए मैं आपको दो चीज़ें बताता हूँ। अगर आपने अपना पोर्टफोलियो यहाँ कहीं बाई किया है, ठीक है, तो भाई कृपा करके पोर्टफोलियो सेल मत करना, क्योंकि इतना बड़े तो करेक्शन NIFTY के मुझे नहीं दिखते कि मार्केट ना एकदम ऐसे आ जाएगी। नहीं, वो पॉसिबल नहीं है। मार्केट आएगी दो हज़ार तीन हज़ार पॉइंट्स गिर सकती है, लेकिन इतने बड़ा फॉल नहीं आएगा कि भैया ये जो आपको छः हज़ार पाँच सौ के लेवल दिखा दे, सात हज़ार पाँच सौ के लेवल दिखा दे, उतने के लेवल्स तो मार्केट में कभी शायद अब नहीं आएंगे। और दोस्त, दोस्तों दूसरी बात, अगर आपने आपने इधर के स्टॉक को बाई किया, मतलब आपने इन्वेस्टमेंट करी लॉन्ग टर्म के लिए, तो आप भूल कर भी प्रॉफिट बुक मत करना। अगर आपने भैया यहाँ कहीं बाई किया है, सुन लो भाई, अगर आपने यहाँ कहीं स्टॉक में बाई किया, हाल फिलहाल के दिनों में इन्वेस्टमेंट करी है, तब तो भाई आप डेफिनेटली एक बार हल्के हो जाना। अगर आपने हाल फिलहाल के दिनों में यहाँ कहीं आपने बाई करी है, मतलब लास्ट एक महीने से आप इंटेक्स को बाई कर रहे हो, आप स्टॉक्स को बाय कर रहे हो, आप सी एन सी में कैरी करके घर लेके जा रहे हो, तो डेफिनेटली आपको सोचने की आवश्यकता पड़ सकती है, क्योंकि भाई NIFTY यहाँ पर डेफिनेटली करेक्ट के होने के मूड में है फिर, ठीक है। मैंने आपको बता दिया क्या करना है आपको, जब इसका लो ब्रेक होगा उससे पहले कुछ नहीं करना है। लो ब्रेक नहीं होगा तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अगर लो ब्रेक हो जाता है तो डेफिनेटली आपको मार्केट काफ़ी नीचे के लेवल दिखा सकती है। इसलिए बोल रहा हूँ कि भाई अगर आपने यहाँ कहीं स्टॉक में बाय किया है, ठीक है, ये लास्ट तीन महीने के अंदर आप लगातार बाय कर रहे हो और आपकी जो एवरेज कॉस्ट है अभी आप कॉस्ट टू कॉस्ट के आसपास आपको मिल रहा है, मतलब जो भी आपने पैसा लगा रखा है आपको उतना ही दिखा रहा है, तो भाई डेफिनेटली आपको एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए या लॉस बुक कर लेना चाहिए, अदरवाइज़ आपका जो लॉस है काफ़ी बड़ा हो सकता है। अगर आपने यहाँ कहीं बाई किया है, यहाँ कहीं बाई किया है, ठीक है, इधर कहीं बाई किया है, इधर कहीं बाई किया है, इधर कहीं बाई किया है, तो यहाँ बाई किया है तो उसको नहीं बेचना है, ठीक है भाई। ये जो आपने बाई किया लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए किया है, और जो यहाँ आपने बाई किया है, ये आपने जो बाई किया ये मुझे नहीं पता आपने क्यों बाई किया, इतने हाई में तो भैया बाई करना ही नहीं होता है, ठीक है। अब आपको मैंने बतला दिया कि आपको कल NIFTY में क्या करना है, इंडेक्स में क्या करना है, ठीक है भाई। तो इस बात को ध्यानपूर्वक सुन लेना। अगर NIFTY अपना कल आज का डे लो तोड़ देती है तो डेफिनेटली मार्केट काफ़ी नीचे बुरी तरह गिर सकती है। अगर ले डे लो नहीं टूटता है, NIFTY अपना रिवर्सल पैटर्न लेके ऊपर चले जाएगी, ठीक है भाई। आशा करता हूँ आपको समझ आ जाएगा, आ गया होगा कि आपको NIFTY में इंडेक्स में क्या करना चाहिए, ठीक है भाई। और भाई इस वीडियो में इतना ही, अगर पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप लगातार पूछने में लगे थे सर हमें बताओ बताओ, तो मैं आपको पहले अपना टेलीग्राम ग्रुप भी दिखा देता हूँ जहाँ मैंने आपको मॉर्निंग में ही अपडेट दिया था। तो आप देख सकते हो ये मॉर्निंग में मैंने आपको अपडेट दिया था, ठीक है, साफ लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है, क्लोजिंग डन और sorry crossing cross over done हो चुका है। Now wait for the confirmation that will come tomorrow morning that today low price should be break by tomorrow if no market if no market will reverse to the top. मतलब अगर इसका लो ब्रेक नहीं होता है तो मार्केट आपका रिवर्स कर देगी टॉप की तरफ, ठीक है। टॉप मतलब ये हाई आपको दिख रहा है जो लास्ट स्विंग आपने बना रखा है, ठीक है। आपको मैंने समझा दिया जो आज डे लो बना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कल ये ब्रेक होता है या आने वाले वक्त में ब्रेक होता है तो डेफिनेटली मार्केट आपको काफ़ी नीचे के लेवल दिखा सकती है। अगर ये ब्रेक नहीं होता है तो भैया चुपचाप करके बैठ जाओ, ठीक है। जब ये दिन ब्रेक हो जाए स्टॉक मतलब लो ब्रेक हो जाए तो डेफिनेटली भैया आपको एक बार तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। और दोस्तों बोल देना चाहता हूँ, जो भी आप कुछ करोगे भाई प्लीज़ अपनी रिसर्च ऐड करने के बाद करना, ठीक है, क्योंकि हमने हमारा काम आपको गाइड करना है, हमने आपको गाइड कर दिया है, हमने आपको गाइड इधर भी किया था, ठीक है। जब ये मार्केट आपकी इधर चल रही थी, तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक सेकेंड, आपकी बारह हज़ार दो सौ के लेवल्स में, तब भी आपको मैंने बोला था कि माल को बेच दो, डेफिनेटली आपको लॉस हो सकता है। उस समय की बात कर रहा हूँ जब NIFTY crash हुई थी। और जाके ट्विटर में चेक कर लेना, मैंने NIFTY को आपको सपोर्ट एरिया दिया था सात हज़ार पाँच सौ बारह का, ठीक है, वो हमारा एस थ्री लेवल था। और NIFTY ने जो बॉटम आउट बनाया था सात हज़ार पाँच सौ नौ और दस के आसपास बनाया था। जाके चेक करना, और ट्विटर में मैंने उसको पिन भी कर रखा है उस मैसेज को कि हमारे NIFTY के सपोर्ट क्या होंगे जब मार्केट करेक्शन के मोड में जा रही थी, ठीक है। तो उसको इमेज को पक्का देख लेना, ठीक है। और NIFTY ने बिल्कुल एक या दो पॉइंट ऊपर नीचे सपोर्ट लेके ऊपर चले गया था, इसलिए कह रहा हूँ भाई। और मैंने आपको बता देना चाहता हूँ, खुद ही बताता हूँ कि मैंने आपको एट्टी टू रुपीज़ के आसपास जो NIFTY बीस है वो रिकमेंड बाय करने के लिए कहा था, ठीक है। उसमें मैं सिर्फ ट्विटर में डाला करता था, एट्टी टू रुपीज़ के आसपास। आज की डेट में वो एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रुपये का हाई लगा के गया है, ठीक है। एट्टी टू और उसका अगर आप चेक करोगे NIFTY बीस का लो उस समय जब लगा था मार्केट का एट्टी टू के प्राइस में बोला था, उसने लगाया था सेवेंटी नाइन का लो। चेक करो गूगल में जाके, या अगर आप चेक कर सकते हो NIFTY का बीस डालना आपके जीरोधा के चार्ट में आपको दिख जाएगा मैंने आपको क्या रिक्वायरमेंट और सजेस्ट किया था, ठीक है भाई। चलो बाय बाय।